तो ये vacancy R I T E S limited की ओर से आ रही है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के अंदर में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। इसके अंदर जो वैकेंसी निकाली गई है उस पोस्ट का नाम है जूनियर असिस्टेंट। तो जूनियर असिस्टेंट के पोस्ट पे वैकेंसीज निकाली गई है। अब नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो कुल 16 पोस्ट पे वैकेंसीज हैं, जिसमें यूआर कैटेगरी में आपकी 11 सीट्स हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 1 सीट्स हैं, ओबीसी के लिए 4 सीट हैं। टोटल 16 सीट्स पर वैकेंसीज निकाली गई हैं। और अब क्वालिफिकेशन वगैरह की बात कर लेते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या कुछ मांगी गई है। तो पहले एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो एज लिमिट आपकी मैक्सिमम एज 30 ईयर्स है और कट ऑफ डेट यानी 30 ईयर्स कब तक होना चाहिए, तो 1 अगस्त 2023 तक आप 30 ईयर्स के कंप्लीट होने, मतलब 30 ईयर्स के अंदर होने चाहिए। तो ये आपकी मैक्सिमम एज लिमिट है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। और सैलरी जो आपकी रहेगी वो 20,000 से लेकर 66,000 के बीच में जो आपकी बेसिक पे बनेगी वो शुरुआत में 20,000 बनेगी। बट ये सैलरी काफ़ी अच्छी है, उसे अभी हम देखेंगे, तकरीबन 7.6 लाख सीटीसी बन जाएगी आपकी। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी 1 अगस्त 2023 तक आप, आपके पास होनी चाहिए, ग्रेजुएशन की डिग्री, स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। आगे कुछ जानकारी देख लेते हैं। The candidate should possess degree recognized by AICTE from recognized university. तो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से आपके पास में स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं। On the basis of application received candidates will be required to appear in the written test. तो पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, ऑफलाइन या ऑनलाइन मोड में किसमें होगा ये अभी आपको नहीं बताया गया, बट टाइम रहते हुए वो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा। The candidates may be shortlisted for selection on the basis of performance in the written test. उसी के बेसिस पे आपकी मेरिट बननी है। तो जो वेटेज, वेटेज होगा मेरिट की वो 100% रिटन टेस्ट पे ही होगा। और क्वालिफाइंग मार्क्स वगैरह यहाँ पर देख सकते हैं आप, 50% मार्क्स है यूआर और ईडब्ल्यूएस के लिए, 45% एससी एसटी की, ये क्वालिफाइंग मार्क्स है, कट ऑफ नहीं है। तो क्वेश्चन बात कर लेते हैं, 125 मल्टीपल, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। 125 objective type questions carrying 1 mark each for a duration of 2.5 hours. तो 2.5 घंटे का एग्जाम होगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो अच्छा मौका है आपके पास, क्योंकि ये वैकेंसीज उतनी पॉपुलर होती नहीं है, तो कम लोग ही अप्लाई करते हैं। यूजुअली सारी वैकेंसीज में बहुत लाखों में लोग भर देते हैं, हालांकि ये भी बहुत लोगों तक पहुंची गई होगी, बट फिर भी आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, कम सीट्स हैं, तो कुछ लोग इसको भी देख करके भी नहीं भरेंगे इस फॉर्म को। Nature and period of engagement, तो इसको आप देख लेंगे एक बार। Selected candidate shall be liable for posting to any place in India as per requirements of the company. तो ऑल ओवर इंडिया में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। और, रिन्यूमरेशन की बात करें तो the pay would be fixed at the minimum of the scale. Candidates from government departments PSUs are eligible for protection of their basic pay in accordance with the policy of. तो जो भी सुविधाएं होती है जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को दी जाती है in addition to basic pay, यानी बेसिक पे तो आपको दी जाएंगे, साथ में DA, fix variable allowances as applicable to the scale, performance related pay, medical facilities, HRA, lease accommodation, attractive superannuation package consisting of contribution to PF, gratuity as per gratuity act and ये सारी आपको मेडिकल अलाउंसेस सारी चीज़ें आपको मिलेंगी।
तो रेगुलर एम्प्लॉयज़ को जो भी गवर्नमेंट पे स्केल पे मिलता है वो सारी चीज़ आपको मिलेगा। तो अप्रॉक्सीमेटली आपकी seven point six two lakh per annum ये आपकी जो सैलरी है वो बन जाएगी। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। तो एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी आपकी जनरल और O W O B C candidates के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ और जो टैक्सेस दस बारह रुपये होते हैं वो, और E W S S C S T के लिए आपकी थ्री हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। आगे बात करें how to apply के लिए, तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट से आपको अप्लाई करना है। Interested candidates fulfilling the above laid down eligibility criteria are required to apply online in the registration format available in the career section of RITES website. तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से करियर सेक्शन में जाकर के आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं डेट वगैरह की कि लास्ट डेट कब है इस फॉर्म को फिल करने की। तो लास्ट डेट है आपकी, पहले उससे पहले वेन्यू एंड टाइम देख लेते हैं कि एग्जाम सेंटर आपका किधर पड़ सकता है। तो जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसके लिए छः सेंटर यहाँ पर फिक्स किए गए हैं। उन छः सेंटर्स में से जो भी आप अपना प्रेफरेंस देंगे उसके अकॉर्डिंग आपको सेंटर अलॉट किया जाएगा। तो दिल्ली, गुड़गांव, कोलकाता, बेंगलोर, मुंबई, हैदराबाद और नागपुर, ये सारी जो सेंटर्स हैं यहाँ पर आपके रिटन टेस्ट कंडक्ट किए जाएंगे। All centers except Delhi, Gurgaon are tentative and will depend on number of candidates and discretion of RITES। तो दिल्ली और गुड़गांव तो रहेगा ही रहेगा, बाकी अगर ज़्यादा एप्लीकेंट्स नहीं होते हैं तो सबकी एग्जाम्स दिल्ली और गुड़गांव में ही हो सकते हैं। सिलेबस की बात करें तो इंग्लिश होगा, फोर्टी मार्क्स का होगा, फोर्टी क्वेश्चन होंगे, वन वन मार्क ईच, जिसके सिलेबस आप देख सकते हैं क्या क्या क्वेश्चन आने वाले हैं। डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन के भी चालीस क्वेश्चन होंगे, मैथ्स वगैरह के, और रीजनिंग के भी पैंतालीस क्वेश्चन होने वाले हैं। तो इस तरीके से ये आपके टोटल फोर्टी फाइव, फोर्टी और फोर्टी, तो इस तरीके से आपका one hundred twenty five question आने वाला है और ढाई घंटे का समय होगा आपके पास, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो और कुछ जानकारी देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो commencement of submission of online application यानी बारह अगस्त दो हज़ार तेईस से फॉर्म भराने स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट होगा आपका चार सितंबर दो हज़ार तेईस, तो चार सितंबर दो हज़ार तेईस तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी कुछ आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे समय रहते बता दिया जाएगा। तो ये जानकारी थी जो कि RITES लिमिटेड से आ रही थी। अब नेक्स्ट वैकेंसी देख लेते हैं। अगली वैकेंसी जो कि हाई कोर्ट ऑफ पटना से आ रही है, यहाँ पर भी पर्सनल असिस्टेंट की रिक्वायरमेंट है। अभी दो हज़ार तेईस की ये बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है, तेईस अगस्त को निकाली गई है। तो यहाँ पर देख लेते हैं क्या वैकेंसी है। Date for commencement of submission of online application जो कि अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार तेईस से शुरू हो रही है, यानी बिल्कुल आज से ही हो रही है, अट्ठाईस अगस्त से। लास्ट डेट आपका अठारह सितंबर होगा, अठारह सितंबर तक आप अप्लाई कर पाएंगे और फी पेमेंट के लिए बीस सितंबर आपकी लास्ट डेट होने वाली है। तो पोस्ट मैंने बता दिया आपको, पर्सनल असिस्टेंट की वैकेंसी है जिसके लिए लेवल सेवन की सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी, जो कि होती है बेसिक पे चौवालीस हज़ार नौ सौ से स्टार्ट होती है और एक लाख बयालीस हज़ार तक जाती है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं पोस्ट, कितने पोस्ट पे वैकेंसीज हैं। तो थर्टी सिक्स पदों पे वैकेंसीज हैं यहाँ पे आपकी, थर्टी सिक्स पोस्ट हैं टोटल, वैकेंट सीट्स हैं। इस पर आपकी वैकेंसीज निकाली गई हैं पर्सनल असिस्टेंट के लिए। अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो उससे पहले एज लिमिट देख लेते हैं। एज लिमिट है आपका minimum eighteen years as on the first January two thousand twenty three. Candidates must not be born later than first of January two thousand five. दो हज़ार पाँच एक जनवरी के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए जन्मतिथि। और मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो यू आर और ई डब्ल्यू एस के लिए थर्टी सेवन ईयर्स है। नॉट बॉर्न अर्लियर देन दो एक अठा उन्नीस सौ छियासी, यानी दो जनवरी उन्नीस सौ छियासी से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए। U R and E W S female के लिए चालीस साल एज लिमिट है। B C and E B C, इसी तरीके से S C S T O H, ये सारी कैटेगरीज के लिए आपको यहाँ पर एज लिमिट दी हुई है। जो बिहार के कैंडिडेट्स हैं अपर एज लिमिट में उनको फाइव ईयर्स की रिलैक्सेशन दी जाएगी और in employment under central government या फिर स्टेट गवर्नमेंट बिहार के हों तो। तो ये जानकारी है जो कि एज लिमिट से जुड़ी हुई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो applicants must possess following educational qualification. एक जनवरी 2023 कट ऑफ डेट है, इस दिन तक आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए इन एनी डिसिप्लिन, और उसके साथ साथ में छः महीने का आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए, कंप्यूटर एप्लीकेशन का आपने कोई कोर्स किया हो तो ये दोनों आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। और बाकी कोई टाइपिंग स्पीड वगैरह मांगी गई है तो वो तो समय रहते आप लोग कर ही लेंगे। तो ये आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी गई है। और रिजर्वेशन वगैरह आप देख लेंगे वीडियो को पॉज करके, या नहीं तो ये सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगी, वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। आगे देख लेते हैं कि क्या कुछ और इंपॉर्टेंट बातें हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा यानी प्रीलिम्स होगा, उसके बाद में पहला स्टेज है प्रीलिम्स का, दूसरा होगा कंप्यूटर टाइपिंग होगा और तीसरा इंटरव्यू होगा। तो तीन स्टेज में आपके एग्जाम कंडक्ट किया जाना है। प्रीलिम्स में तीन पार्ट में क्वेश्चन डिवाइडेड होगा। पार्ट ए में आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और पार्ट बी में कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा, पार्ट सी में short hand computer typing test होगा। डिटेल्स एंड सिलेबस ये सारी आपको इस पीडीएफ में आगे देखने को मिलेंगी। मिनिमम क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड की बात करें तो फोर्टी परसेंट होना चाहिए, ये सब क्वालिफाइंग है जस्ट। सिलेबस वगैरह यहाँ पर आपको मेंशन किया हुआ है। एग्जामिनेशन फ़ी इलेवन हंड्रेड रुपीज़ होगा U R, B C, E B C और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए, और S C, S T, O H candidates के लिए साढ़े पाँच सौ रुपये फीस होने वाली है। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन पटना में ही होगा, तो पटना में ही आपको एग्जाम आके देना पड़ेगा। और कुछ जानकारी जो है उनको आप देख लेंगे वीडियो को पॉज करके। तो ये वैकेंसी है जुड़ी हुई पटना हाई कोर्ट से पर्सनल असिस्टेंट की, तो अच्छी वैकेंसी है, आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। तो ये छोटी छोटी वैकेंसी जो होती हैं ये ज़्यादा पॉपुलर नहीं होती और इनमें अप्लाई कर देना चाहिए। तो ये वैकेंसी है।